नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। लोकसभा चुनाव को बीते अभी छह महीने भी नहीं हुए हैं कि सपा को एक बड़ा झटका लगता दिखाई दे रहा है। रॉबर्ट्सगंज सुरक्षित सीट से Samajwadi Party के सांसद Chhotelal Kharwar की संसद सदस्यता संकट में फंस गई है। उनके खिलाफ शिकायत चुनावी हलफनामे में तथ्यों को छुपाने के लिए किया गया है। इसकी जाँच में वो बुरी तरह से फंसते दिखाई दे रहे हैं। Allahabad Highcourt तो उन्हें पहले ही नोटिस जारी कर जवाब तलब कर चुका है, तो वहीं अब फर्जी जाति प्रमाण पत्र के मामले में जो उनके जरिए चुनाव लड़ने के आरोपों को Highcourt ने चंदौली के डीएम को 10 हफ्ते में फैसला लेने को भी कह दिया है। सपा सांसद खरवार पर आरोप है कि अनुसूचित जनजाति का होते हुए उन्होंने अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व रॉबर्ट्सगंज सीट से फर्जी जाति प्रमाण पत्र के जरिए चुनाव लड़ा था। अगर खरवार का जाति प्रमाण पत्र गलत पाया जाता है तो न सिर्फ उनकी लोकसभा की सदस्यता रद्द हो सकती है, बल्कि उनके सामने जेल जाने का भी बड़ा संकट मंडराने लगा है। सांसद Chhotelal Kharwar मूल रूप से यूपी के चंदौली जिले के रहने वाले हैं। चंदौली में खरवार जाति को अनुसूचित जाति की सूची में जगह मिली हुई है, जबकि उन्होंने अपने सभी डॉक्यूमेंट्स में स्थायी पता सोनभद्र जिला बताकर वहीं की वोटर लिस्ट में अपना नाम शामिल कराया है। सोनभद्र जिले में खरवार जाति को अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी कैटेगरी में रखा गया है। डॉक्यूमेंट के आधार पर छोटेलाल को सोनभद्र से अनुसूचित जनजाति का प्रमाण पत्र लेना चाहिए था, लेकिन उन्होंने चंदौली जिले से अनुसूचित जाति यानी कि एससी का सर्टिफिकेट लेकर रॉबर्ट्सगंज सीट से चुनाव लड़ा और जीत भी हासिल की। सोनभद्र जिले के वोटर इंद्रजीत ने लोकसभा चुनाव के दौरान मई महीने में इस पर आपत्ति जताते हुए निर्वाचन अधिकारी से शिकायत भी की थी और Chhotelal Kharwar का नामांकन रद्द किए जाने की गुहार लगाई थी। निर्वाचन अधिकारी ने कोई एक्शन नहीं लिया तो इंद्रजीत ने Allahabad Highcourt में अर्जी दाखिल की। इससे पहले Chhotelal Kharwar के खिलाफ अपना दल एस ने भी टिकट पर चुनाव लड़ने वाली रिंकी ने उनका निर्वाचन रद्द किए जाने की मांग को लेकर Allahabad Highcourt में ही चुनाव याचिका दाखिल की थी। उनकी याचिका पर सुनवाई करते हुए Highcourt ने Chhotelal Kharwar को नोटिस जारी कर उनसे जवाब तलब कर लिया था। अब Highcourt में जस्टिस शेखर बी सर्राफ और जस्टिस विपिन चंद्र दीक्षित की डिवीजन बेंच ने निर्वाचन अधिकारी को 10 हफ्ते में फैसला लेने को कहा है। यानी सांसद Chhotelal Kharwar के जाति प्रमाण पत्र के विवाद में अब निर्वाचन अधिकारी ही सभी तथ्यों को परखने के बाद फैसला करेंगे। अगर छोटेलाल के खिलाफ की गई शिकायतें सही पाई जाती हैं तो फिर उनकी सदस्यता रद्द होना लगभग तय माना जा रहा है। ऐसे में रॉबर्ट्सगंज सीट पर फिर से उपचुनाव कराए जा सकते हैं। यानी सपा ने लोकसभा चुनाव में जो सैंतीस सीटें जीती थी उसमें से एक सीट कम हो जाएगी। सपा की सैंतीस सीटें घटकर छत्तीस रह जाएँगी। वैसे एक सीट कम होने के बावजूद सपा सांसद में तीसरी सबसे बड़ी पार्टी तब भी संसद में वो रहेगी। साथ ही Uttar Pradesh में उसका नंबर एक का रुतबा भी बरकरार रहेगा, क्योंकि दूसरे नंबर की पार्टी बीजेपी को यूपी में सिर्फ तैंतीस सीटों पर ही जीत मिली थी। यानी एक सीट चले जाने पर भी सपा के पास बीजेपी से ज्यादा सीटें होंगी, वो भी तीन। फिलहाल Highcourt ने जिस तरह से आदेश दिया है उसके बाद यह साफ हो गया है कि मामले में इसी साल जिला निर्वाचन अधिकारी यानी कि डीएम का फैसला सामने आ जाएगा। इसे लेकर फिलहाल छोटे लाल का कोई बयान सामने नहीं आया है। बीजेपी नेता ने जरूर कहा है कि छोटे लाल ने फर्जी जाति प्रमाण पत्र बनवाकर चुनाव लड़ा था, इसलिए उनकी सदस्यता जाना लगभग तय है। वैसे भी Uttar Pradesh सरकार में बीजेपी का दबदबा है, जानते बीजेपी की सरकार है, ऐसे में छोटे लाल को प्रशासन का सहयोग भी मिलेगा, यह मुश्किल दिखाई दे रहा है। नवदर्पण न्यूज को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि अपडेट भरी खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।